Hello and welcome to our channel solo tales और आज की हमारी मूवी है टारगेट। ये एक रिसेंटली रिलीज हुई Suspense Thriller movie है। इस मूवी में दिखाया गया है कि कैसे एक अनजान हैकर एक लड़की की पूरी ज़िंदगी टॉर्चर और ट्रॉमा से भर देता है। दोस्तों, ये मूवी एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है, इसलिए इस मूवी में दिखाई गई हैकिंग आपको रियल फील कराएगी। तो चलिए अब शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। मूवी की स्टार्टिंग में दिखाते हैं कि आज के ज़माने में हर इंसान के पास इंटरनेट की सुविधा है, जिसकी वजह से वो कोई भी चीज़ ऑनलाइन खरीद या फिर बेच सकता है, लेकिन किसी को नहीं पता कि जिससे वो सामान खरीद रहा है वो आदमी सेफ है या नहीं। तभी कोई सेलर ऑनलाइन पोस्ट डालता है कि अगर किसी को सेकंड हैंड आईमैक खरीदनी है तो मुझे कांटेक्ट करे। असल में इस पोस्ट को डालने वाला एक सिंगल यूनिवर्सिटी स्टूडेंट किम था। किम को तलाश थी कि कोई लड़की उसका आईमैक खरीदे ताकि इसी बहाने वो उसे डेट के लिए अप्रोच कर सके, लेकिन किम के सारे कस्टमर्स लड़के थे। तभी किम को एक लड़की का मेल आता है कि मैं तुम्हारे आईमैक पर इंटरेस्टेड हूँ। इसे देख किम जल्दी से उस लड़की की प्रोफाइल चेक करता है। इसमें लिखा था कि मैं कुछ खरीदने से पहले उसे चेक जरूर करती हूँ। तब किम लड़की को मैसेज करता है कि वो आईमैक बहुत भारी है, मैं उसे उठाकर तुम्हारे घर तक नहीं ला सकता। लड़की टेक्स्ट करती है, ठीक है फिर मैं खुद तुम्हारे घर आकर उसे चेक करूंगी। तो किम उस लड़की को अपना एड्रेस टाइप करके भेज देता है और वो लड़की शाम को आने का लिखती है। इसे देख किम बहुत खुश होता है क्योंकि फाइनली अब वो भी एक गर्लफ्रेंड बना सकेगा। फिर मूवी एक कंस्ट्रक्शन साइट पर शिफ्ट होती है। यहाँ सूजिन नाम की टीम लीडर अपने तीन लेबर्स को डांट लगा रही थी क्योंकि उन्होंने लाख बताने पर भी सीवर की टाइल को उल्टा लगा दिया था। सूजिन कहती है, कहीं तुमने यही सेम मिस्टेक बाथरूम वाली टाइल्स के साथ भी तो नहीं की? तो इस पर तीनों वर्कर्स कुछ नहीं कहते। तब सूजिन समझ जाती है कि इन्होंने वहां की टाइल्स भी गलत लगा दी है और अब सूजिन को ही इस सब का हिसाब मैनेजर को देना पड़ेगा। आगे सूजिन घबराते हुए इस बारे में मैनेजर को बताती है। तब मैनेजर पार्क कहता है, जब वह लोग काम कर रहे थे तब तुम कहाँ थी? सूजिन कहती है, दरअसल कल मुझे अपना कमरा शिफ्ट करना था इसलिए मैं साइट पर नहीं पहुंच पाई। पार्क कहता है, मैं तुम्हें बहुत जल्द प्रमोट करने वाला हूँ, लेकिन अगर तुम्हारा बिहेवियर ऐसा ही रहा तो प्रमोशन मुश्किल हो जाएगा। खैर उन वर्कर्स का लेबर मनी तुम्हें देना होगा। सूजिन कहती है, लेकिन इस महीने मैंने काफी पैसे खर्च कर दिए हैं, अब मेरे पास किसी को देने लायक कोई पैसा नहीं। पार्क कहता है, फिर उन वर्कर्स ने जो गलत टाइल लगाए हैं उन्हें ठीक करने तैयार हो जाओ। तो इसे सुन सूजिन हैरान होती है, लेकिन पार्क सूजिन की एक नहीं सुनता। इधर सूजिन की कलीग और दोस्त सैरा भी इनके बीच की बात सुन रही थी। आगे सारा सूजिन को बताती है कि शायद तुम्हारा मैनेजर पार्क तुम्हें पसंद करता है क्योंकि वो तुम्हारी कई सारी गलतियों को नजरअंदाज कर चुका है। सूजिन कहती है, ऐसा कुछ नहीं है। आगे सुजिन सैरा से जिक्र करती है कि जब से मैं नए घर शिफ्ट हुई हूँ तब से लगातार मुसीबतें आती जा रही हैं। हाल ही में मेरा वॉशिंग मशीन खराब हो गया है और अगर मैं उसे रिपेयर कराने जाती हूँ तो रिपेयरिंग का प्राइस भी बहुत ज्यादा बताते हैं। सैरा कहती है, फिर तुम एक सेकंड हैंड वॉशिंग मशीन क्यों नहीं ले लेती? रिसेंटली मेरा ओवन भी खराब हो गया था इसलिए मैंने ऑनलाइन एक सेकेंड हैंड ओवन लिया और वो ओवन अभी तक अच्छे से काम कर रहा है।
सुजिन कहती है, वो ओवन कितने का लिया था? सैरा बताती है, बाजार में उस ओवन की कीमत डेढ़ सौ डॉलर्स है, लेकिन वही ओवन सेकेंड हैंड में मुझे पचास डॉलर में मिल गया। इसे सुन सुजिन हैरान होती है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा कम प्राइस था। अब सुजिन भी डिसाइड करती है कि वो भी एक नए वॉशिंग मशीन की जगह online second hand washing machine लेगी। अब सीन वापस से किम पर शिफ्ट होता है, जो सेंटवेंट लगाकर उस लड़की के अपने घर में आने का वेट कर रहा था। तभी किम को उसी लड़की के अकाउंट से मैसेज आता है कि मुझे माफ़ करना, लेकिन मैं किसी काम में फंस गई हूँ, इसलिए मैं आईमैक लेने अपने भाई को भेज रही हूँ। इस मैसेज को देख किम के सारे अरमान वहीं टूट जाती हैं और तभी किम के डोर की बेल रिंग होती है। किम दरवाज़ा खोलता है तो वहाँ एक आदमी खड़ा था जो बता रहा था कि मेरी बहन ने मुझे आपसे एक आईमैक लेने भेजा है। किम कहता है हाँ। आगे वो आदमी किम के आईमैक को अच्छे से चेक करता है। इस दौरान किम अपना गुस्सा दबाने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि किम को पता था कि असल में इसी आदमी ने उसे लड़की की नकली आईडी से मैसेज किया था ताकि आईमैक आसानी से खरीद सके। पर तभी वो आदमी कहता है, मुझे तुम्हें पैसे देनी है। तो किम सोचता है कि इससे पैसे लेने के बाद हिसाब करूंगा, लेकिन वो अनजान आदमी किम को पैसे देते ही जान से मार डालता है। असल में ये आदमी एक सीरियल किलर था। तभी अचानक किम के फोन पर उसके दोस्त का मैसेज आता है। इसे देख किलर किम के फिंगरप्रिंट को लगाकर उसका फोन अनलॉक करता है। इधर मैसेज में लिखा था, तो तुम्हारी उस अजनबी लड़की के साथ डेट कैसी रही? किलर किम की आईडी से लिखता है, बहुत अच्छी, लेकिन अब मैं बुसान शहर जा रहा हूँ। किम का दोस्त लिखता है, इतनी जल्दी? किलर टाइप करता है, हाँ अब मैं बाकी सारी बातें तुम्हें वापस लौटने के बाद बताऊंगा, प्लीज़ मुझे कॉल करने की कोशिश मत करना। तभी सीन वापस से सूजिन पर शिफ्ट होता है जो टाइल्स ठीक कर रही थी। अचानक उस टाइल में से कॉकरोचेस निकल आते हैं। इसे देख सूजिन घबरा जाती है और तभी सूजिन को वहाँ उसका मैनेजर पार्क दिखता है। पार्क यहाँ सूजिन के लिए खाना लेकर आया था। आगे पार्क सूजिन से उसकी वॉशिंग मशीन की खराबी के बारे में पूछता है। सूजिन कहती है, हाँ वो वॉशिंग मशीन अभी तक खराब है। पार्क कहता है, मैं उसे ठीक कर दूंगा, असल में मैंने इंजीनियरिंग पास की है, चलो तुम्हारे घर चलते हैं। असल में पार्क वॉशिंग मशीन के बहाने सूजिन के घर जाना चाहता था ताकि उससे रिश्ता बना सके, लेकिन सूजिन इसके लिए बार बार मना कर रही थी। तभी उतने में ही इन्हें सैरा की आवाज़ आती है। सैरा भी यहाँ सूजिन के लिए लंच लेकर आई थी। इसे देख पार्क फिर से निराश होता है। आगे पार्क वॉशिंग मशीन के अंदर घुसकर उसे ठीक करने की कोशिश करता है और ऐसा करते हुए पार्क को आधे घंटे हो गए थे। इसी से सूजिन और उसकी दोस्त सैरा समझ जाते हैं कि पार्क को कुछ ठीक करना नहीं आता। सूजिन कहती है, आपने तो कहा था कि आपने इंजीनियरिंग पास की है। पार्क कहता है, वो तो मैं सिविल इंजीनियरिंग की बात कर रहा था, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग मेरे बस के बाहर है। ऐसा कहकर पार्क वापस अपनी जगह पर आता है और सुजिन से कहता है, वैसे तुम कहो तो मैं तुम्हारी कुछ और मदद कर सकता हूँ। सुजिन कहती है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं, अब आप यहाँ से जा सकते हैं। पार्क कहता है, तुम्हें मुझे यहाँ से भगाने की इतनी जल्दी क्यों है? मैं इतनी दूर से इधर आया हूँ, कम से कम मुझसे चाय या कॉफ़ी तो पूछ लो। सैरा कहती है, वो तुमसे चाय कॉफ़ी क्यों पूछेगी, तुमने तो वॉशिंग मशीन तक ठीक नहीं की, अब फोटो यहाँ से। पार्क सैरा से कहता है, समझने की कोशिश करो, अगर साथ नहीं दे सकती तो कम से कम कबाब में हड्डी मत बनो।
ऐसा कहकर पार्क वहां से चला जाता है। इधर सुजिन और सारा अच्छे से जानते थे कि पार्क यहाँ सिर्फ टाइम पास करने के लिए आया था। दूसरी तरफ किलर किम के आईमैक को खड़ा करके उसकी फोटो लेता है और उसे सोशल मीडिया पर आधे दाम में बेचने की डील डालता है। इसी तरह किम के कमरे में जो भी पुराने सामान होते हैं किलर उन सब की तस्वीर लेकर सोशल मीडिया पर बेचने के लिए पोस्ट करता है। दूसरी तरफ लोग हैरान होते हैं कि कोई आदमी उन्हें इतनी सस्ती डील कैसे दे रहा है। धीरे धीरे करके लोगों को किलर की डील पसंद आती है और किलर पार्सल के जरिए उन्हें सामान डिलीवर करके ऑनलाइन अपने अकाउंट में ढेर सारे पैसे कमाता है। यानी किलर फ्री में किम के घर का सामान बेचकर उनसे लाखों कमा रहा था। इसी दौरान सूजिन भी ऑनलाइन वॉशिंग मशीन के बारे में सर्च कर रही होती है। तभी सूजिन को उधर एक वॉशिंग मशीन दिखती है जिसके नीचे ओनर ने लिखा था कि मुझे देश से बाहर जाना है, इसलिए मैं अर्जेंटली इस वॉशिंग मशीन को बेच रही हूँ। इसे देख सुजिन बहुत एक्साइटेड होती है क्योंकि ये लेडी उस मशीन को सिर्फ 220 डॉलर्स में बेच रही थी। अगले दिन सुजिन को लेडी का मैसेज आता है कि तुम मुझे ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर कर दो, मशीन तुम तक पहुंच जाएगी। तब सुजिन जल्दी से पैसे उस लेडी के अकाउंट में ट्रांसफर कर देती है। दोस्तों, अब तक आपको समझ आ गया होगा कि ये लेडी असल में नकली आईडी वाला वही किलर है जो ऑनलाइन इतने सस्ते दामों में किम के घर का सामान सेल कर रहा था। आगे साइट में काम करने के दौरान ही सुजिन को टेक्नीशियन का कॉल आता है। टेक्नीशियन सुजिन के घर मशीन लेकर पहुंच गया था और मशीन फिट करने के लिए सुजिन का मौजूद होना बहुत जरूरी था। तब सुजिन अर्जेंटली छुट्टी लेकर साइट से चली जाती है। आगे टेक्नीशियन मशीन फिट करके जब उसे स्टार्ट करता है तो मशीन स्टार्ट नहीं होती। तब टेक्नीशियन बताता है, आजकल ऑनलाइन चीज़ों पर भरोसा नहीं कर सकते, आपको किसी ने बेकार मशीन बेच दी है, ये बिल्कुल खटारा है। तो सुजिन समझ जाती है कि उसके साथ किसी ने फ्रॉड किया है। रात में सुजिन अपने पैसे रिफंड करवाने के लिए उस लेडी वाली आईडी को सर्च करती है, लेकिन अब वो आईडी पूरे इंटरनेट से गायब हो चुकी थी। साथ ही फोन नंबर डालने पर उस आईडी की डिटेल्स भी नहीं आती। इसे देख सुजिन को शौक लगता है। आगे सुजिन इस बात की कंप्लेन पुलिस से करती है कि किसी ने मुझसे मेरे 220 डॉलर्स ठग लिए हैं, आप उस स्कैमर को जल्दी से पकड़िए। तब ऑफिसर जैक कहता है, हमें आपके केस की तहकीकात शुरू करने के लिए कम से कम तीन से चार महीने लग जाएंगे। सुजिन कहती है, इतना ज़्यादा समय सिर्फ तहकीकात शुरू करने के लिए, ऐसा क्यों? तभी सीनियर इंस्पेक्टर कैंग आकर बताता है, इस लिस्ट में देखिए, हमें सिर्फ पिछले दो महीने में ही इस तरह के ऑनलाइन स्कैमिंग से जुड़े बहुत सारे केसेस आए हैं। वह सभी लोग इस स्कैमिंग से परेशान हैं और इंटरनेट इतना बड़ा है कि हम कुछ कह भी नहीं सकते कि आपको ठगने वाला आदमी इसी देश से है या नहीं। मतलब इस स्कैमर को ढूंढने में सालों भी लग सकते हैं, इसलिए आप थोड़ा पेशेंस रखिए। तो सुजिन निराश होकर वहां से चली जाती है। अब सुजिन को मजबूरन पैसे देकर एक महंगी वॉशर यानी वॉशिंग मशीन खरीदनी पड़ती है, लेकिन ये मशीन कल से पहले सुजिन के घर इंस्टॉल नहीं हो सकती थी, इसलिए सुजिन अपने आज वाले कपड़े उसी शॉप में धोने रख देती है। आगे वो कपड़े धुलने के बाद इतने भारी हो जाती हैं कि सुजिन से उठाए तक नहीं जाती। तभी बीच रास्ते में ही कपड़े वाली थैली फट जाती है और सारे कपड़े इवन अंडरगारमेंट्स भी नीचे गिर जाती हैं और पास से गुजरते हुए लोग सुजिन को ही देखने लगती हैं। ये सब देखकर सुजिन को बहुत बुरा महसूस होता है और यहाँ सुजिन डिसाइड करती है कि ये सब उसके साथ उसी स्कैमर की वजह से हो रहा है।
इसलिए अब वो भी उस स्कैमर को शांति से नहीं छोड़ेगी। आगे Sujin selling and purchasing website पर जाकर सभी ऑनलाइन सेलर की डिस्क्रिप्शन अच्छे से रीड करने लगती है। सुजिन को ऐसा लग रहा था कि उस स्कैमर ने अपनी दूसरी फेक आईडी में ज़रूर कोई ऐसा हिंट डाला होगा जिससे वो उसे पहचान जाएगी। काफ़ी देर तक इंटरनेट सर्फिंग करने के बाद सुजिन को एक सेकेंड हैंड लैपटॉप दिखता है। इसके ओनर ने नीचे लिखा हुआ था कि मैं देश से बाहर जा रही हूँ, इसलिए इस लैपटॉप पर अर्जेंट सेल है। इसे देख सुजन को याद आता है कि स्कैमर ने भी वॉशिंग मशीन के नीचे सेम यही वाली लाइन लिखी थी कि मैं देश से बाहर जा रही हूँ और इसलिए मेरे वॉशिंग मशीन में अर्जेंट सेल है। इससे सुजिन समझ जाती है कि उसने असली स्कैमर को ढूंढ लिया है। इधर सुजिन स्कैमर के टेक्स्ट को कॉपी करने की कोशिश करती है, लेकिन टेक्स्ट कॉपी नहीं होती क्योंकि ये कोई टेक्स्ट नहीं बल्कि एक फ़ोटो थी। सुजिन कहती है तो तुम हर पोस्ट के नीचे यही सेम फ़ोटो डालते थे ताकि तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो। तुम तो बड़े चालाक निकले यार। ऐसा कहकर सुजिन उस आईडी के हर प्रोडक्ट के नीचे ऐसा कमेंट कर देती है कि ये आदमी फ्रॉड है, इससे कोई सामान मत खरीदो। तो इसके थोड़ी देर बाद ही बहुत सारे लोग रिप्लाई करते हैं, थैंक गॉड तुमने मुझे बचा लिया, मैं इस आदमी को पे करने ही वाली थी। और एक आदमी रिप्लाई करता है, मैंने तो अपना ऑर्डर कैंसिल करवा दिया। इसे देख सुजिन बहुत खुश होती है कि कम से कम उसकी वजह से स्कैमर का थोड़ा बहुत नुकसान हुआ। तभी सुजिन के फ़ोन पर एक अननोन मैसेज आता है कि यहीं रुक जाओ वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। सुजिन मानो इसी मैसेज का इंतजार कर रही थी। सुजिन टाइप करती है, तुम अपनी खैर मनाओ, मैं जानती हूँ कि ये तुम्हारी असली आईडी नहीं है, तुमने इस आईडी को चुराया है और शायद तुम्हें कोई काम नहीं मिला, इसलिए तुम बेरोजगारी में लोगों को इस तरह ठग रहे हो। इस टेक्स्ट को देखकर स्कैमर का ईगो हर्ट होता है और स्कैमर लिखता है, यहीं रुक जाओ, ये मेरी आखिरी वार्निंग है। लेकिन सुजिन स्कैमर की इस वार्निंग को बिल्कुल सीरियस नहीं लेती। सुजिन लिखती है, मैं भी तुम्हें वार्न कर रही हूँ, पुलिस तुम्हें बहुत जल्द अरेस्ट कर लेगी, इसलिए जेल जाने के लिए तैयार हो जाओ। इन मैसेजेस को पढ़कर स्कैमर का गुस्सा सातवें आसमान में पहुंच गया था, इसलिए स्कैमर कुछ नहीं लिखता। वहीं सुजिन को लगता है कि स्कैमर उससे डर गया है, इसलिए सुजिन अपने काम में लग जाती है। लेकिन सुजिन को नहीं पता था कि स्कैमर अपने हैकिंग स्किल से सुजिन का सारा बायोडाटा निकालने में बिजी है ताकि सुजिन को मेंटली टॉर्चर कर सके। अगले दिन सुजिन काफ़ी लेट ऑफिस पहुंचती है, इसलिए सुजिन का मैनेजर पार्क उसे अपने ऑफिस बुलाता है। पार्क सुजिन को काफ़ी डांटने के बाद कहता है, आइंदा से तुम्हें ऑफिस आने में लेट नहीं होना चाहिए, ये मैं तुम्हें आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ। तो इसे सुन सुजिन को स्कैमर के कल रात वाले मैसेज की याद आती है और अब सुजिन नॉर्मल बिहेव करते हुए अपने डेस्क में जाकर सोचने लगती है कि कहीं उसका मैनेजर पार्क ही तो वो स्कैमर नहीं। आगे सुजिन और सारा लंच कर रहे थे, तभी सुजिन को एक कॉल आता है। कॉल वाली लेडी कहती है, मैंने सुना है कि आप अपनी वॉशिंग मशीन फ्री में बेच रही हैं। सुजिन कहती है, सॉरी रॉन्ग नंबर। ऐसा कहकर सुजिन कॉल वापस रख देती है। इतने में ही सुजिन को एक दूसरा कॉल आता है और इस बार कॉल में एक आदमी था जो सुजिन से सेम सवाल पूछ रहा था कि क्या आप अपना वॉशिंग मशीन फ्री में सेल कर रही हो। इसे सुन सुजिन काफी गुस्से में कॉल काट देती है। इतने में ही सुजिन को एक और तीसरा कॉल आता है। इसे देख सुजिन समझ जाती है कि ये जरूर उस स्कैमर की हरकत है। आगे सुजिन इंटरनेट में देखती है तो वहाँ उसे एक आईडी दिखती है।
इस आईडी में स्कैमर फ्री में वॉशिंग मशीन सेल कर रहा था और यहाँ डिस्क्रिप्शन में स्कैमर ने सुजिन का मोबाइल नंबर डाला हुआ था। इसे देख सुजिन बहुत गुस्सा होकर टाइप करती है कि ये सब एक स्कैमर का किया धरा है, इस पर यकीन ना करें। तभी सुजिन इसे डिलीट करके दोबारा से लिखती है कि वॉशिंग मशीन बिक गई है, ऑफर खत्म हुआ। ये सब करने के बाद सुजिन अपने घर पहुंचती है, पर तभी सुजिन की डोर बेल रिंग होती है। इसे सुन सुजिन दरवाजा खोलकर देखती है तो बाहर एक डिलीवरी बॉय सुजिन के लिए ऑर्डर लेकर आया था और सुजिन से उसके पैसे मांग रहा था। सुजिन कहती है, लेकिन मैंने कुछ नहीं मंगाया। डिलीवरी बॉय कहता है, लेकिन एड्रेस और रूम नंबर तो यहीं का है। इतने में ही वहाँ एक दूसरा आदमी आकर कहता है, आपने हमारे यहाँ से नूडल्स ऑर्डर किए थे। सुजिन कहती है, आप दोनों को ज़रूर कोई गलतफहमी हुई है। तभी वहाँ एक और डिलीवरी मैन पिज़्ज़ा लेकर आता है। अब इन तीनों को देखकर सुजिन समझ जाती है कि ये सब ज़रूर उसी स्कैमर का काम है। अगले दिन सुजिन घर से निकलने से पहले एक नोटिस डाल कर जाती है कि इस एड्रेस से कुछ ऑर्डर नहीं किया गया है, ये सब किसी का प्रैंक है। आगे सुजिन फिर से पुलिस को अब तक की घटी सारी घटना बताती है। इसे सुन पुलिस ऑफिसर कैंग सुजिन को अपना फोन नंबर बदलने का सुझाव देता है। तब तक वह लोग जिस जगह से सुजिन को खराब वॉशिंग मशीन भेजा गया था वहां का पता करेंगे। आगे ऑफिसर कैंग उस अपार्टमेंट का पता लगा लेता है जहां से खराब वॉशिंग मशीन बेची गई थी, लेकिन कैंग डायरेक्टली बगैर वारंट के उस घर के अंदर नहीं जा सकता था, इसलिए कैंग वहां की लैंड लेडी से उस कमरे में रहने वाले आदमी के फोन पर कॉल रिंग करवाता है, पर कॉल किसी वजह से नहीं लग रही थी। तब कैंग कहता है, क्या आप एक बार उसके कमरे के अंदर जाकर देख सकती हैं? लैंड लेडी कहती है, मैं अपने किसी भी किराएदार को इस तरह से डिस्टर्ब नहीं करती और जिस अपार्टमेंट पर आपको शक है वो अपार्टमेंट एक शरीफ स्टूडेंट किम का है और किम पढ़ाई के अलावा कुछ नहीं कर सकता। ऐसा कहकर लैंड लेडी वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ सुजिन काम करके अपने घर वापस लौटती है, लेकिन घर के अंदर जाते ही उसे कुछ याद आता है और वो घर के बाहर जाकर दरवाजे में देखती है तो वहाँ उसकी सुबह में लगाई हुई नोटिस गायब थी। आगे सुजिन ऑफिसर कैंग को बुलाती है और ये लोग सिक्योरिटी के साथ मिलकर वहाँ का सीसीटीवी चेक करते हैं, लेकिन सुजिन के घर के पास कोई सीसीटीवी फिट ही नहीं था। सिक्योरिटी बताता है कि हमारे मैनेजर ने हमें हॉल और पार्किंग लॉट के अलावा कहीं भी कैमरा फिट करने से मना किया था। तब मैनेजर बताता है कि अपने फ्रंट डोर के पास कोई भी किराएदार सीसीटीवी फिट नहीं करवाता, इससे उन्हें ऐसा लगता है कि हम उनकी प्राइवेसी में दखल दे रहे हैं, इसलिए मैंने ऐसा ज़रूरी नहीं समझा। सुजिन कहती है, आपकी बस इसी लापरवाही से वो स्कैमर आज मेरे घर तक पहुंच गया। ऑफिसर कैंग कहती हैं, कम से कम वो स्कैमर आपके घर के अंदर तो नहीं गया, और वैसे भी हम किसी पर दरवाजे से एक पेपर चोरी करने का केस नहीं डाल सकते। इतने में ही वहाँ एक डिलीवरी बॉय आता है। सुजिन उसके पास जाकर कहती है, ये ऑर्डर किसका है? डिलीवरी बॉय कहता है, सुजिन का।
तब सुजिन ऑफिसर की तरफ मुड़कर कहती है, देखा, हमें उस स्कैमर का कुछ करना पड़ेगा, वरना वो मुझे इसी तरह टॉर्चर करता रहेगा। कैंग कहता है, ठीक है, मैं आसपास के रेस्टोरेंट्स को कॉल करके इन्फॉर्म करवाता हूँ कि किसी भी डिलीवरी मैन को आपके एड्रेस में ना भेजे, तब तक आप अपने घर जा सकती हैं। तो सुजिन वहाँ से चली जाती है और कैंग उस डिलीवरी बॉय को वहाँ से भगा देता है। लेकिन उसी के जस्ट बाद वहाँ एक और डिलीवरी मैन आ जाता है। इसे देख कैंग समझ जाता है कि जितना उसने सोचा था ये ऑनलाइन स्कैमर उससे भी ज़्यादा सनकी है। अगले सीन में हम एक मोबाइल शॉप ओनर को देखते हैं जो सुजिन को उसका नया सिम और नंबर एक्टिवेट करके देता है ताकि स्कैमर इससे उसे कांटेक्ट ना कर सके। रात को सुजिन सैरा के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करती है क्योंकि स्कैमर के चक्कर में सुजिन का आधा दिमाग खराब हो चुका था। सुजिन सैरा को अपने घर रात तक ठहराना चाहती थी, लेकिन सैरा का हस्बैंड बहुत स्ट्रिक्ट है, अगर वो रात में वापस नहीं लौटी तो वो उसे बहुत डांटेगा। ऐसा बताकर सैरा एक कैब लेते हुए वहां से चली जाती है। सैरा के जाने तक दूर से वो स्कैमर सुजिन पर नजर रखे हुए था। अगले दिन सुजिन ऑफिस जाने के लिए जैसे ही दरवाजा खोलती है वैसे ही उसे दरवाजे के ठीक बाहर एक टेक्नीशियन दिखता है। सुजिन कहती है, आप कौन हैं? टेक्नीशियन बताता है, मैं यहाँ नया सीसीटीवी फिट करने आया हूँ। ये सीसीटीवी रात में ग्लो नहीं करते क्योंकि इससे हमारे कुछ रेजिडेंट्स को तकलीफ थी। सुजिन कहती है, क्या ये सारी चीज़ें लाइव रिकॉर्ड करेगा? टेक्नीशियन कहता है, हाँ, और कोई भी इसकी मेमोरी कार्ड निकालकर अंदर की रिकॉर्डिंग देख सकता है। ऐसा बताकर वो टेक्नीशियन वहाँ से चला जाता है। आगे साइट में सुजिन को उसकी मॉम मैसेज करती है, क्या तुम बिजी हो? सुजिन कहती है, थोड़ा सा, वैसे आपको कुछ काम था? सुजिन की मॉम टाइप करती है, एक्चुअली इस गर्मी में मुझे एक एसी लेना था, लेकिन मेरा क्रेडिट कार्ड काम नहीं कर रहा है और इस महीने तुमने मुझे पैसे भी ट्रांसफर नहीं किए। सुजिन लिखती है, आपको कितने पैसे चाहिए? तो सुजिन की मॉम चार हजार डॉलर्स लिखकर नीचे अपनी बैंक डिटेल्स डाल देती है। अब सुजिन उस अकाउंट में पैसे भरने ही वाली थी कि तभी सुजिन को ख्याल आता है कि ये काम उस हैकर का भी हो सकता है, इसलिए सुजिन अपनी मॉम को डायरेक्ट कॉल लगाने की कोशिश करती है, लेकिन कॉल बिजी आ रहा था। तब सुजिन वापस से मैसेज पर जाकर अपनी मॉम से डैड कहाँ है इस बारे में पूछती है। सुजिन की मॉम कहती है, वो अभी जॉब में गए हुए हैं। सुजिन लिखती है, लेकिन डैड को तो गुजरे एक साल से ज्यादा हो गया है, यानी तुम मॉम नहीं हो। तो लिखा हुआ आता है, लोल, मैं तुम्हारे फैमिली बैकग्राउंड के बारे में इतना डिटेल में पता करना भूल गया, लेकिन अगली बार मुझसे कोई गलती नहीं होगी। रात में सोते वक्त सुजिन को अपने दरवाजे से आवाज आती है और जब सुजिन दरवाजे के पास जाकर देखती है तो बाहर से किसी ने उसके पासवर्ड वाला लॉक खोल दिया था। इसे देख सुजिन घबरा जाती है, लेकिन अब भी दरवाजा दूसरे लॉक के कारण पूरी तरह नहीं खुलता। सुजिन उसी आधी खुले दरवाजे से एक अनजान लड़के को देखती है। वो लड़का कहता है, दरवाजा खोलो। सुजिन कहती है, तुम हो कौन? लड़का कहता है, तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने कहा था कि तुम्हें तुम्हारे साथ सोने के लिए कोई बंदा चाहिए, तो इसलिए मैं यहाँ आ गया। सुजिन कहती है, चले जाओ यहाँ से, वरना मैं पुलिस को कॉल करूंगी। तो वो लड़का जबरदस्ती ही उस लॉक को अपने हाथ से तोड़ने की कोशिश करता है और गुस्से में बोलता है कि तुम लोग खुद से मुझे बुलाते हो और धमकी भी देते हो। इसे सुन सुजिन एकदम से घबराकर जल्दी से पुलिस को अपने एड्रेस में आने कहती है और बताती है कि कोई अजनबी मेरे घर में जबरदस्ती घुसने की कोशिश कर रहा है।
तब वो लड़का वहाँ से गुस्से में चला जाता है। इसके बाद सुजिन घबराकर जमीन में पड़ जाती है। तभी सुजिन को स्कैमर मैसेज करके कहता है, तुम तो ज़रूरत से ज़्यादा डरपोक निकली, इसलिए मैं तुम्हें एक ऑफर देता हूँ, पाँच मिनट के अंदर मेरे अकाउंट में पाँच मिलियन वॉन ट्रांसफ़र कर दो और मैं ये सब यहीं रोक दूंगा। अब पाँच मिनट का टाइमर शुरू हो जाता है और सुजिन बिल्कुल भी फैसला नहीं कर पाती कि वो ये पैसे स्कैमर को भेजे या ना भेजे, क्योंकि पाँच मिलियन वॉन काफ़ी बड़ी रकम थी। ये सोचते सोचते सुजिन का टाइम अप हो जाता है और अब सुजिन स्कैमर को मैसेज तक नहीं कर सकती थी। तभी ठीक पिछली बार की तरह सुजिन के कमरे का लॉक अचानक फिर से खुलता है और इस बार सुजिन से मिलने एक नया लड़का आया था, जो ठीक पिछले वाले लड़की की तरह कह रहा था कि मुझे तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने तुम्हारे साथ सोने बुलाया है, इसलिए दरवाजा खोलो। इसे देख सुजिन बस रोने के अलावा कुछ नहीं कह पाती। तभी वहां ऑफिसर कैंग पहुंचकर उस लड़के को जोर जोर से मारने लगता है। कैंग को लगा था कि यही लड़का वो स्कैमर है। आगे मामला शांत होने के बाद वो लड़का बताता है कि किसी आदमी ने ऑनलाइन सामान को सेल पर डाल रखा था। जब मैंने उस आदमी से बात की तो उसने कहा कि मुझे वन नाइट स्टैंड के लिए एक लड़का चाहिए। पहले मुझे लगा कि ये कोई मजाक होगा, लेकिन फिर उसने मुझे अपने प्राइवेट अकाउंट से सुजिन का एड्रेस भेजा और कहा कि मेरी गर्लफ्रेंड सुजिन घर में अकेली है और उसे अपनी कंपनी के लिए कोई आदमी चाहिए। तो मेरे ख्याल में आया कि ये तो काफ़ी अजीब बॉयफ्रेंड है जो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ सोने दूसरों को इनवाइट कर रहा है, लेकिन उसे सुजिन के घर का लॉक तक पता था और उसके पास सुजिन की कई सारी फोटोज भी थी, इसलिए मुझे उस पर शक नहीं हुआ। आगे उसी रात स्कैमर सुजिन को मैसेज करके उसे उसका सारा बायोडाटा बता देता है, जैसे कि सुजिन पहले कौन से स्कूल में पढ़ती थी, वहाँ उसने कौन सा कंपटीशन जीता और अभी इस वक्त वो कौन सी जॉब कर रही है। इसे देख सुजिन घबराते हुए स्कैमर को टाइप करती है कि तुम्हें लोगों को इस तरह परेशान करने में बहुत मज़ा आता है ना, अगर हिम्मत है तो सामने आकर दिखाओ। तो स्कैमर सुजिन के इस मैसेज को इग्नोर करता है। तभी हम देखते हैं कि स्कैमर के पास सुजिन की सारी पर्सनल डिटेल्स और पुरानी से भी पुरानी तस्वीरें मौजूद थीं। अगली सुबह सुजिन कैंग से कहती है, आप लोग स्कैमर के शिपिंग एड्रेस में क्यों नहीं जाते? कैंग कहता है, मैं गया था और वहाँ मैंने उस एड्रेस में रहने वाले का फ़ोन नंबर भी पता किया, पर उस नंबर से बार बार कॉल स्विच ऑफ आ रहा है। सुजिन कहती है, इससे तो कंफर्म होता है कि उसी एड्रेस में रहने वाला मेरा स्कैमर है, आपको किसी तरह उसके घर में जाना होगा। कैंग कहता है, लेकिन इसके लिए हमें ऑफिशियल सर्च वारंट की जरूरत पड़ेगी। इसे कहते वक्त कैंग के दिमाग में एक आइडिया आता है। अगली सीन में कैंग उस एड्रेस की मकान मालकिन से ऐसा झूठ बोलता है कि किसी ने आपके किराएदार किम की मिसिंग रिपोर्ट करवाई है। तो इसे सुन मकान मालकिन उन दोनों को किम के अपार्टमेंट के अंदर ले चलती है, लेकिन किम का पूरा अपार्टमेंट खाली था। ये देख ये तीनों हैरान होती हैं। तभी यहाँ कैंग पास रखा फ्रिज खोलता है तो उसमें उसे किम की डेड बॉडी मिलती है। इसे देख तीनों को पता लग जाता है कि कोई दूसरा आदमी तब से किम का मर्डर करके उसके अपार्टमेंट में रह रहा था।
आगे वहाँ फॉरेंसिक टीम आकर क्राइम सीन की अच्छे से तलाशी करती है और डेड बॉडी को अपने साथ ले चलती है। इस दौरान सुजिन सदमे में थी क्योंकि उसे पता लग गया था कि जिससे उसने पंगा लिया है वो किसी का भी मर्डर करने में भी नहीं हिचकता। सुजिन की ये हालत देखकर ऑफिसर कैंग सुजिन को गाड़ी में बिठाते हुए क्राइम सीन से दूर ले जाते हैं। अब ऑफिसर कैंग फोरेंसिक टीम के पास जाता है, तब डॉक्टर्स बताते हैं कि किलर ने किम के घर का सारा सामान बेच दिया है और सारे फिंगरप्रिंट्स भी साफ कर दिए हैं। इससे पता लगता है कि किलर किम के घर में लंबे समय से मौजूद था। आगे कैंग का साथी ऑफिसर जैक बताता है कि किलर के फोन रिकॉर्ड से पता लगा कि उसने मरे हुए आदमी किम के सभी परिवार वालों और रिलेटिव्स को ये बता रखा था कि किम बुसान में है। इवन किलर ने जो फ्रीजर किम की लाश को रखने में इस्तेमाल की थी वो फ्रीजर भी किलर ने खुद किम के नाम से ही मंगवाया था। कैंग कहता है, इस किलर ने सब कुछ बहुत अच्छे से प्लान करके किया था। खैर, तुमने मुझसे एक लेडी का जिक्र किया था जिसके साथ सुजिन जैसा मामला पहले भी घट चुका है। जैक कहता है, हाँ, वो लेडी हमसे शाम में मिलने आएगी। आगे मारिया नाम की वो लेडी ऑफिसर कैंग को बताती है कि दो साल पहले मेरे साथ भी उसी स्कैमर ने स्कैम किया था। बाद में मुझे भी किसी तरह उस स्कैमर की नकली आईडी मिल गई और मैंने ऐसा पोस्ट डाला कि ये आदमी स्कैमर है, इसका विश्वास मत करो। बस उस पोस्ट के बाद से ही मेरे बुरे दिन शुरू हो गए। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि मारिया के साथ भी दो साल पहले वही हुआ था जो इस वक्त सुजिन के साथ हो रहा है। यहाँ मारिया के घर में भी वो स्कैमर बहुत सारे डिलीवरी बॉयज भेजकर उसे परेशान करता था। मारिया आगे बताती है, उस स्कैमर के पास मेरा ईमेल, फेसबुक, इंस्टाग्राम सबका रिकॉर्ड था। यहाँ तक भी मैं कम से कम खुद को सेफ महसूस करती थी, लेकिन फिर अचानक मेरे घर से छोटे मोटे सामान गायब होने लगे। ये सब गायब करके स्कैमर मुझे ये दिखाता था कि वो मेरे बहुत करीब है और मुझे कभी भी जान से मार सकता है। मैं हर पल इसी दहशत में जीती थी कि वो आदमी मुझे मार डालेगा और आज भी मेरे सर से वो दहशत पूरी तरह नहीं मिटी। कैंग कहता है, आपको कैसे पता कि इसके पीछे एक औरत नहीं बल्कि आदमी है? मारिया कहती है, क्योंकि वो खतरनाक आदमी एक बार मेरे घर आया था। फ्लैशबैक में दिखाते हैं कि वो स्कैमर काफी जोर से दम लगाकर मारिया के घर का दरवाजा तोड़ डालता है और घर के अंदर बढ़ता है, लेकिन मारिया उसके खुद तक पहुंचने से पहले खिड़की के जरिए अपने घर से बाहर निकलकर रोड की तरफ भाग जाती है। ये सब बताते हुए मारिया रोने लगी थी। फिर हम सुजिन को उसके घर के अंदर आता देखते हैं। तभी कोई सुजिन के घर का दरवाजा पूरा बंद होने से रोक लेता है। सिर्फ इसी से सुजिन काफी ज्यादा पैनिक करने लगती है, लेकिन असल में ये आदमी मैनेजर पार्क था। पार्क कहता है, मुझे तुम्हारे कलीग से तुम्हारे साथ क्या घट रहा है वो सब पता लगा। सुजिन कहती है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। पार्क कहता है, तुम ऐसे माहौल में घर में अकेली नहीं रह पाओगी, इसलिए अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो क्या मैं तुम्हारे साथ रह सकता हूँ? सुजिन कहती है, सॉरी, उसकी कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन पार्क इस पर ज़बरदस्ती करने लगता है। वहीं सुजिन को पार्क पर ही शक था कि पार्क ही वो स्कैमर है, इसलिए सुजिन पार्क को अपने घर नहीं आने देती और ज़बरदस्ती दरवाज़ा बंद कर लेती है, जिससे पार्क नीचे गिर जाता है। पार्क वापस खड़ा होकर सुजिन से गुस्से में कहता है, तुम बहुत घमंडी हो, आखिर तुम मेरा प्यार एक्सेप्ट क्यों नहीं कर लेती? वैसे भी मेरे इतने बुरे दिन नहीं आए कि मैं एक मजदूर का प्यार पाने के लिए तरसूं, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। इसे सुन सुजिन के सांस में सांस आती है। अब सुजिन बाथरूम की तरफ बढ़ती है, लेकिन तभी बाथरूम में उसे नोटिस होता है कि सामने वाले मिरर में पानी बिखरा हुआ है और टावल फर्श में पड़ी हुई है, यानी कोई उसके घर में नहाने आया था। इसे देख सुजिन घबराते हुए किचन की लाइट ऑन करती है तो वहाँ उसे टेबल पर दो चॉपस्टिक दिखते हैं, साथ ही सारा खाना बिखरा हुआ लगता है। तभी सुजिन को अपने मॉनिटर की आवाज़ आती है और जब सुजिन मॉनिटर रूम पहुंचती है तो वहाँ मॉनिटर पहले से ही ऑन होता है। तभी मॉनिटर में लिखा आता है, तुम आज जल्दी घर आ गई। ये सब देखकर सुजिन के होश उड़ जाते हैं। आगे पुलिस ऑफिसर्स आकर घर की अच्छे से छानबीन करते हैं, पर इस पर भी इन्हें कुछ हाथ नहीं लगता। कैंग कहता है, सीसीटीवी फुटेज का क्या हुआ? कैंग का असिस्टेंट बताता है कि किलर मिस सुजिन के डोर वाले फुटेज का एसडी कार्ड चुरा कर ले गया और बाहर वाले कैमरा में बस एक हेलमेट पहना हुआ आदमी कैप्चर हुआ है, यानी फिर से वो स्कैमर अपना काम करके भाग गया। ये सब सुनकर सुजिन बेहोश हो जाती है और तभी सुजिन को सपने में दिखता है कि स्कैमर उसके बेड के नीचे छिपा हुआ था। इसे देख सुजिन को अचानक से सदमा लगता है और सुजिन वापस से बेहोश हो जाती है, जिस कारण सुजिन को हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है। हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद जब सुजिन टैक्सी में अपने घर जा रही थी, तभी सुजिन को स्कैमर कॉल करता है। तब सुजिन स्कैमर से कहती है, तुम प्लीज़ मेरा पीछा छोड़ दो, बदले में जो तुम्हें चाहिए मैं दूंगी। स्कैमर कहता है, मैंने तुम्हें पहले भी मौका दिया था, खैर अब तुम्हें मुझे पाँच मिलियन की जगह दस मिलियन वॉन देने होंगे। मैं आज रात दस बजे तुम्हारे घर वो पैसे लेने आऊँगा और तब तक तुम अपने घर से कहीं दूर रहोगी। अगर तुमने दस बजे से पहले घर आने की कोशिश की या पुलिस को इस सब में इन्वॉल्व किया तो तुम्हें अगला मौका नहीं मिलेगा। तो सुजिन स्कैमर की इस डील को मान जाती है। दूसरी तरफ कैंग सुजिन को कॉल लगा रहा होता है ताकि ये पता कर सके कि वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुई या नहीं, लेकिन सुजिन का कॉल बार बार स्विच ऑफ आ रहा था, इसलिए कैंग सुजिन के घर के पास जाकर वहां नजर रखने लगता है। तभी अचानक स्कैमर कैंग की गाड़ी का कांच तोड़कर कैंग को किसी तरह क्लोरोफॉर्म सुंघाते हुए बेहोश कर देता है और सीधा सुजिन की बिल्डिंग की तरफ पैसे लेने पहुंचता है। लेकिन इधर सुजिन के कमरे का कोड दबाते वक्त उसे सुजिन का मैनेजर पार्क देख लेता है। पार्क यहाँ सुजिन को पिछली रात के लिए सॉरी बोलने आया था। तभी पार्क उस आदमी का हेलमेट देखकर समझ जाता है कि यही आदमी सुजिन का स्कैमर है। पार्क कहता है, तुम्हारी वजह से सुजिन मुझे स्कैमर समझती है, तुमने मेरा नाम मिट्टी में मिला दिया। इसे सुन वो स्कैमर गुस्से में पार्क के पेट में चाकू घोंपकर उसे वहीं मार डालता है। ये सब होने के बाद सुजिन अपने घर वापस आती है। आगे सोते वक्त सुजिन की नज़र जैसे ही सीलिंग पर पड़ती है वैसे ही उसे ऊपर कैमरा दिखाई देता है। इसे देख सुजिन के होश उड़ जाती हैं। अब सुजिन दूसरे कमरे में जाकर देखती है तो वहाँ भी सेम कैमरा था। ये कैमरे इस तरह बनाए गए थे कि ये रात को भी नहीं चमकते थे और स्कैमर ने इसे जानबूझकर सुजिन के घर के सबसे अंधेरे वाले कोने में फिट किया था, जहाँ से किसी की नजर उन पर ना जाए। दूसरी तरफ स्कैमर भी देख लेता है कि सुजिन को हिडन कैमरास दिख गए हैं।
तभी इधर सुजिन कबाड़ के पास मैनेजर पार्क की लाश देखती है, जिसे किलर यानी स्कैमर ने यहीं छिपा दिया था। इसे देख सुजिन एकदम से सुन्न हो जाती है और तभी स्कैमर सुजिन के पीछे आकर खड़ा हो जाता है। अब स्कैमर सुजिन को मारकर जमीन में धक्का देकर गिरा देता है और तभी हमें रिवील होता है कि ये स्कैमर वही टेक्नीशियन था जिसने सुजिन के घर के बाहर कैमरे फिट किए थे। इस टेक्नीशियन का नाम जिम होता है। दूसरी तरफ ऑफिसर कैंग को ढूंढते हुए उसका असिस्टेंट जैक कैंग की गाड़ी के पास पहुंचता है और उसे होश में लाने की कोशिश करता है, लेकिन कैंग होश में नहीं आ रही थी, इसलिए जैक बैकअप टीम को कॉल लगाता है। पर तभी जैक को उसके सामने सुजिन की कार दिखाई देती है और जैक देखता है कि उस कार में कोई दूसरा आदमी सुजिन को बेहोश करके ले जा रहा था। इसे देख जैक अपनी गाड़ी में बैठकर इस बारे में पुलिस रेडियो में अनाउंस करता है कि रेड कार में हमारा सस्पेक्ट भाग रहा है। तो इस अनाउंसमेंट को सुन कैंग भी होश में आ जाते हैं और अब ऑफिसर कैंग और जैक ये दोनों अपनी अपनी गाड़ियों से स्कैमर का पीछा करने लगते हैं। तभी पीछा करने के दौरान जैक की गाड़ी एक ट्रक से बुरी तरह टकरा जाती है। वहीं स्कैमर की गाड़ी बिल्कुल एक पॉइंट से ट्रैक को बाउंस करते हुए निकल जाती है। गाड़ी में इतने झटके लगने से सुजिन को भी होश आ गया था। वहीं दूसरी तरफ कैंग अपने असिस्टेंट जैक की गाड़ी की हालत देखकर जैक के पास जाता है। यहाँ जैक बुरी तरह अधमरा हो गया था। वहीं दूसरी तरफ स्कैमर जिम और सुजिन सुजिन की गाड़ी में फंस गए थे। तभी जिम यहाँ से निकलने की कोशिश करता है। वहीं कैंग की नजर सुजिन की गाड़ी पर जाती है और जब कैंग उस गाड़ी के पास पहुंचता है तब तक जिम वहां से भाग चुका था और यहाँ सिर्फ सुजिन घायल हालत में पड़ी थी। आगे सुजिन और जैक दोनों को हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाता है। हालांकि सुजिन की हालत पहले से बेहतर हो जाती है, लेकिन ऑफिसर जैक हॉस्पिटल में ही दम तोड़ देते हैं। इसे देख सुजिन और कैंग बहुत दुखी होते हैं। इसके बाद से कैंग उस स्कैमर को ढूंढने के लिए दिन रात हादसे वाले रोड की सीसीटीवी देखना शुरू कर देता है। वहीं सुजिन ट्रॉमा में चली गई होती है, इसलिए सुजिन अकेले रहने लगती है और किसी से बात नहीं करती। तभी एक दिन मेट्रो में ट्रैवल करते वक्त सुजिन को दो लड़कियों की आवाज़ आती है। उनमें से एक लड़की कह रही थी, मैंने एक पोस्ट डाला था कि मुझे सस्ते पियानो की तलाश है। तभी इस लेडी ने मुझे कांटेक्ट किया और बताया कि इसके पास पियानो है, लेकिन अर्जेंटली विदेश जाने के लिए उसे ये बेचना पड़ रहा है। तो इसे सुन सुजिन को याद आता है कि सेम ऐसा ही कुछ स्कैमर ने अपने डिस्क्रिप्शन में लिखा था। ये याद आते ही सुजिन जल्दी से कैंग को कॉल लगाती है और उसे बताती है कि मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना हम कोई ऐसा सिचुएशन क्रिएट करें जिससे स्कैमर खुद हमें ढूंढने आए। आगे ये लोग सोशल मीडिया में एक नया अकाउंट क्रिएट करते हैं। अकाउंट में इन लोगों ने सैरा की फोटो डाली हुई थी और डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया था कि सैरा अकेली रहती है और उसकी कोई फैमिली नहीं और सेकंड हैंड प्रोडक्ट्स खरीदना सैरा को बहुत पसंद है। ऐसा अकाउंट ये लोग इसलिए बनाते हैं ताकि स्कैमर झांसे में आकर सैरा को अपना नेक्स्ट टारगेट बनाए। सैरा कहती है, तो अगर स्कैमर ने मुझे कॉन्टैक्ट किया तो उससे मिलने मुझे जाना होगा। सुजिन कहती है, नहीं, उस स्कैमर का चेहरा मैंने देखा है, इसलिए भेष बदलकर तुम्हारी जगह मैं जाऊंगी। आगे सुजिन के फेक अकाउंट में उसे कई सारे सेकंड हैंड प्रोडक्ट्स के ऑफर आते हैं और सुजिन सभी से भेष बदल कर वो प्रोडक्ट्स खरीदती है।
वहीं कैंग दूर से अपनी गाड़ी से उन सेलर्स पर नजर रख रहा होता है, लेकिन उनमें से कोई भी सेलर स्कैमर जिम नहीं निकलता। इसी तरह एक दिन कैंग सुजिन से कॉल पर कहता है, तुम आज प्रोडक्ट पिक करने क्यों गई? सेलर ने जिक्र किया था कि वो एक लड़की है। सुजिन कहती है, वो स्कैमर जनरली खुद को लड़की बताकर ही प्रोडक्ट्स बेचता है, इसलिए चांस नहीं छोड़ना चाहिए। कैंग कहता है, ठीक है, मैं ट्रैफिक में हूँ, अभी वहाँ पहुँचता हूँ। तभी सुजिन के सामने की गाड़ी खुलती है और उसमें से एक चंपू सा आदमी बाहर आता है। इसे देख सुजिन कॉल जारी रखते हुए फोन नीचे कर लेती है, जिससे कैंग सब कुछ सुन सके। सुजिन सेलर से कहती है, आपने तो बताया था कि एक फीमेल सामान डिलीवर करने आएगी। सामने वाला आदमी कहता है, हाँ, लेकिन उन्हें एक ज़रूरी काम आ गया, इसलिए वो यहाँ नहीं आ पाई। दूसरी तरफ ये सब कैंग सुन लेता है और कैंग समझ जाता है कि यही असली स्कैमर जिम है, क्योंकि जिम हर बार लेडी की आईडी यूज़ करता था। अब कैंग जल्दी से जिम की तरफ भागने लगता है। वहीं सुजिन ऑफिसर कैंग के आने का वेट कर रही थी, लेकिन कैंग ट्रैफिक की वजह से काफी दूर था। इस दौरान स्कैमर अपना प्रोडक्ट निकाल रहा होता है। तभी सुजिन अचानक से स्कैमर की तरफ मुड़ती है और तभी स्कैमर सुजिन का पूरा चेहरा देखकर पहचान जाता है कि ये तो उसकी पिछली टारगेट सुजिन है। लेकिन पब्लिक प्लेस में जिम सुजिन का कुछ नहीं कर सकता था। वहीं कैंग को आने में देरी हो रही थी, इसलिए सुजिन स्कैमर को रोकने के लिए कहती है, मैं एक बार तुम्हारा प्रोडक्ट यूज़ करके देखना चाहती हूँ। तो इसी बहाने स्कैमर को एक मौका मिल जाता है और स्कैमर कहता है, ठीक है, पास ही आपका घर है, आप वहाँ मेरा प्रोडक्ट आजमा लीजिए, तब तक मैं यहीं ठहरता हूँ। तो सुजिन जल्दी से अपने बिल्डिंग में जाकर कैंग को इन्फॉर्म करती है कि असली स्कैमर मुझे मिल गया है, वो मेरी बिल्डिंग के बाहर ही खड़ा है। इतना बताते हुए जैसे ही सुजिन अपने रूम के पास पहुंचती है, वो स्कैमर अचानक से सुजिन को पकड़कर बेहोश कर देता है और कहता है, तुम अभी तक अपनी गलतियों से कुछ नहीं सीखी, चलो देखते हैं कि तुम्हारे घर से मैं क्या चुरा सकता हूँ। ऐसा कहकर स्कैमर सुजिन का पूरा घर तलाशने लगता है, लेकिन घर में काफी कम सामान रखे हुए थे। इसे देख स्कैमर समझ जाता है कि ये सब एक ट्रैप था। तभी हम देखते हैं कि सुजिन ने अपने नाक में रुई घुसा रखी थी, जिससे वो कभी भी बेहोश नहीं हुई। यहाँ छिपते हुए सुजिन कैंग को फोन पर बताती है कि स्कैमर उसके घर के अंदर है, मैंने उसे लॉक कर दिया है। तभी स्कैमर सुजिन को ढूंढ लेता है और दरवाजा खोलने कहता है, लेकिन सुजिन उस दरवाजे पर दबाव डालकर उसे किसी तरह खुलने नहीं देती। लेकिन स्कैमर एक हथौड़े से उस कांच के दरवाजे को तोड़ देता है और अंदर आकर बोलता है, तुम पहली लड़की हो जिसने मेरा चेहरा देख लिया है, इसलिए अब मुझे तुम्हें रास्ते से हटाना होगा। सुजिन कहती है, गलत, मैं अकेली नहीं हूँ। इससे स्कैमर पीछे मुड़ता है तो उसे वहाँ उसका लगा हुआ कैमरा दिखाई देता है, जिसमें वो खुद कैप्चर हो गया था। तभी वहाँ ऑफिसर कैंग आकर स्कैमर पर टूट पड़ता है। यहाँ स्कैमर और कैंग के बीच एक काफी लंबी फाइट होती है, जिसके एंड में ये दोनों बालकनी से नीचे गिरते हुए सीधा गाड़ी के ऊपर लैंड करती हैं। लेकिन यहाँ ये दोनों ही जिंदा थे और स्कैमर कैंग को चाकू मारने वाला था, पर उससे पहले ही सुजिन वहाँ आकर स्कैमर का हाथ पकड़ लेती है और कैंग स्कैमर का मुंह पकड़कर उसे वहीं जान से मार डालता है। अगले दिन हम फिर से सुजिन को देखते हैं। सुजिन की हालत अब पहले से बेहतर हो चुकी थी और सुजिन अपने सभी वर्कर्स के काम से खुश होकर उन्हें एनर्जी ड्रिंक बांटते हुए दिखाई देती है।
लेकिन एंड सीन में दिखाते हैं कि सुजिन आज भी उस ट्रॉमा से पूरी तरह उभर नहीं पाई है जो ट्रॉमा उसे उस स्कैमर ने दिया था। सुजिन को अकेले रहते हुए हर बार उस स्कैमर का डर आज भी सताता था। ऐसा दिखाते हुए ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो होप है कि दोस्तों आपको ये मूवी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।